नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, राधे राधे, जय हिंद। स्वागत है आप सबका Mahendras के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर और मैं चांदनी Mahendras तहे दिल से आप सबका स्वागत करती हूँ। तो बज चुके हैं सुबह के साढ़े छः और बिल्कुल जो है त्योहारों का सिलसिला जो है चालू हो चुका है। तो पूरे महिंद्रा परिवार की तरफ से और मेरी तरफ से आप सबको मकर संक्रांति की बहुत बहुत शुभकामनाएं। Wish you all and your family a very happy Makar Sankranti. तो बढ़िया से बढ़िया बढ़िया क्या खाइएगा, पकवान खाइएगा और जो है क्या किएगा, थोड़ी बहुत पतंग भी उड़ा लीजिएगा जैसे हम बचपन में उड़ाया करते थे। तो अपने जो है लाइफ को और फेस्टिवल सीजन को पूरी तरीके से एंजॉय करते हुए क्या करिएगा, पढ़ाई करिएगा। देख लेते हैं कि हमारे साथ साथ जो है कौन कौन कनेक्ट हो चुका है। तो फटाफट जो है जितने भी कैंडिडेट्स हमारे साथ जुड़े हुए हैं सेशन को क्या कर देना है, शेयर कर देना है। आप जहां जहां पर भी कनेक्टेड है जल्दी से बता दो कि वॉइस ऑडिबल है, वीडियो क्लियर है, everything is okay. Very good morning Shivam sir जुड़ चुके हैं, Anshu sir is here, Ayushi ma'am जो है हमारे साथ जुड़ चुकी हैं। Okay, Aditya sir is here, नाम बहुत अच्छा Aditya sir, Gopal sir is here, Stuti ma'am जुड़ चुकी हैं, Rajbagh sir, Kavita ma'am, Arjun sir, Abhishek sir, Kiran ma'am, very good morning, Uday sir जुड़ चुके हैं हमारे साथ, गोपाल सर, जितने भी कैंडिडेट जुड़े हुए हैं, जितने भी प्यारे साथी जुड़े हुए हैं, फटाफट सेशन को क्या कर देना है, शेयर कर देना है। ऑल ओके, चलो थैंक यू सो मच। तो शुरुआत करते हैं कि अपने पहले इंपॉर्टेंट डे से, और आज जो है इंपॉर्टेंट डे है डेफिनेटली आज है फोर्टीन्थ ऑफ जनवरी, और उससे पहले हमारे हैशटैग से शुरुआत करेंगे जो है कौन सा, ड्रीम बिग वर्क स्मार्ट। बड़ा सोचना है और स्मार्टली क्या करते जाना है, काम करते जाना है। मैं कल देख रही थी जो आरआरबी पीओ का मेंस का सेशन हो रहा था, उसमें भी बहुत सारे कैंडिडेट्स ये पूछ रहे थे कि स्मार्टली जो है पजल को कैसे सॉल्व किया जाए। तो बिल्कुल जो है एग्जामिनेशन में भी स्मार्टली जो है काम करना है, जबरदस्ती का हार्डवर्क नहीं करना है। अपनी लाइफ को भी इसी तरीके से स्मार्टली क्या करते रहना है, रन करना और बड़ा सोचना है। चलो जल्दी से बात कर लेते हैं। तो आज 14 जनवरी है और डेफिनेटली आज एक इंपॉर्टेंट डे सेलिब्रेट किया जा रहा है और आज मनाया जा रहा है कौन सा डे, वेटरन डे जो है वो सेलिब्रेट किया जा रहा है। वेटरन का मतलब जो है अनुभवी होता है और वेटरन्स डे जो है मना रहा है कौन, इंडियन आर्म्ड फोर्सेस। कौन सेलिब्रेट कर रहा है, इंडियन आर्म्ड फोर्सेस जो है वो सेलिब्रेट कर रहा है veteran day. Indian armed forces ये जो वेटरन डे सेलिब्रेट कर रहा है ये किसके उपलक्ष्य में सेलिब्रेट कर रहा है, तो इंडियन आर्म्ड फोर्सेस के पहले commander in chief field marshal, Indian armed forces के पहले commander in chief field marshal K M Cariappa ji, K M Cariappa ji, इनके उपलक्ष्य में अनुभवी दिवस वेटरन डे जो है इंडियन आर्म्ड फोर्सेस सेलिब्रेट कर रहा है। के एम करियप्पा जी जो है इसी दिन, इसी दिन जो है सेवानिवृत्त हुए थे 1953 में, मतलब वो रिटायर हुए थे 1953 में। और आज जो है, आज जो है डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह जी और अगर हम बात करें कि सीडीएस।
Chief of defence staff Bipin Rawat ji जो है दोनों मिलेंगे कहाँ पर? मिलेंगे कहाँ पर? इंडियन एयरफोर्स का जो सेंटर है बेंगलुरु में, वहां पर मिलकर वेटरन डे को सेलिब्रेट किया जाएगा। के एम करियप्पा जी जो फर्स्ट कमांडर इन चीफ थे, जो फील्ड मार्शल थे, उनके उपलक्ष्य में इस दिवस को मना रहा है कौन? Indian armed forces. तो कल बिल्कुल जो है आर्मी डे सेलिब्रेट किए जाना है, तो कल जो है डिटेल में इसके बारे में और भी क्या करेंगे, बातचीत करेंगे। शुरुआत करते हैं सबसे पहले हमारे ब्रेनस्टॉर्मिंग एमसीक्यू से। तो सब लोग बता दो कि सब लोग जो है ब्रेनस्टॉर्मिंग एमसीक्यू के लिए रेडी हो कि नहीं। फटाफट आंसर देना है कहां पर? कमेंट बॉक्स में। भाई सौ से ज्यादा कैंडिडेट्स हमारे साथ जुड़ गए हैं। चोरी चोरी चुपके चुपके सेशन को नहीं देखना है, एमसीक्यूज के समय कहां पर आ जाना, बाकी समय चोरी चोरी चुपके चुपके देखते रहो, लेकिन जो है क्वेश्चंस के समय कमेंट बॉक्स में आकर आंसर देने स्टार्ट कर देने हैं। और जो है ब्रेनस्टॉर्मिंग सेशन के लिए सब लोग रेडी है कि नहीं? बिल्कुल जो है सब लोग रेडी हैं। और पहला क्वेश्चन आ रहा है स्क्रीन पर, वो ये है, Which of the following countries is not a member of South Asian Association for Regional Cooperation? निम्नलिखित में से कौन सा देश दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन का सदस्य नहीं है? तो आपको बताना है कि इनमें से ऐसी कौन सी कंट्री है जो सार्क की मेंबर नहीं है। आराम से ऑप्शन को पढ़ लेना। South Asian Association for Regional Cooperation की इनमें से कौन सी कंट्री मेंबर नहीं है, आपको बताना है। ये शिवम सर बिल्कुल जो है अनब्लॉक करवा दूंगी, ठीक है ना, ओके। ऐसा क्या किए थे शिवम सर जो आईडी को ब्लॉक कर दिया गया है? जल्दी से बता दो कि सार्क का सदस्य इनमें से कौन सी कंट्री नहीं है। यस ओके, बिल्कुल सार्क का सदस्य इनमें से कौन सी कंट्री नहीं है पूछा गया है, कौन सी कंट्री है ये नहीं पूछा गया है, कौन सी कंट्री नहीं है ये पूछा गया है। तो South Asian Association for Regional Cooperation की इनमें से कौन सी मेंबर नहीं, सुनो कुछ लोग जो है बी आंसर कर रहे हैं, बिल्कुल शिवम सर करवा दूंगी, ठीक है ना। कुछ लोग बी आंसर कर रहे हैं, कुछ लोग डी आंसर कर रहे हैं। भाई अफगानिस्तान नहीं है क्या मेंबर? विकी किरार अफगानिस्तान मेंबर नहीं है क्या सार्क का? दक्षिण एशिया क्षेत्रीय सहयोग संगठन का क्या अफगानिस्तान मेंबर नहीं है? कितनी मेंबर कंट्रीज हैं सार्क में भाई? आठ मेंबर कंट्रीज हैं। कितनी मेंबर कंट्रीज हैं सार्क में? आठ मेंबर कंट्रीज हैं, ठीक है ना। एमबीबीएस पेन से मैंने क्लासेस में भी बताया है, एमबीबीएस पेन से क्या रखना, याद रखना। अब एम से कौन सी है? मालदीव है। बी से कौन सी है? भूटान है। बी से बांग्लादेश है। एस से क्या है? एस से कहा है? Sri Lanka, Pakistan, Afghanistan, India, Nepal. Maldives, Bhutan, Bangladesh, Sri Lanka, Pakistan, Afghanistan, India, Nepal. S से साउथ अफ्रीका मत सोच लेना, ठीक है ना, दक्षिण कंट्रीज हैं। मालदीव, भूटान, बांग्लादेश, श्रीलंका, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, इंडिया, नेपाल। तो इनमें से कौन सी कंट्री नहीं है भाई? म्यांमार इनमें से मेंबर नहीं है, ध्यान रखना, ठीक है। म्यांमार मेंबर नहीं है। म्यांमार कहां पर मेंबर है? म्यांमार बिम्स्टेक में मेंबर है, लेकिन यहाँ पे मेंबर नहीं है। South Asian Association for Regional Cooperation SAARC की बात करें तो सार्क जो है इसे बनाया गया था कब? 1985 में, ठीक है। इस दक्षिण समूह को बनाया गया था कब? 1985 में। और अगर मैं बात करूं सार्क की तो सार्क का हेडक्वार्टर बता दो फटाक से लिखकर कहां पर है? सार्क का मुख्यालय काठमांडू नेपाल में है। सार्क का हेडक्वार्टर कहां पर लोकेटेड है? राइट, काठमांडू नेपाल में लोकेटेड है सार्क का हेडक्वार्टर। और एट प्रेजेंट जो सेक्रेटरी जनरल है सार्क के एट प्रेजेंट जो सेक्रेटरी जनरल है सार्क के, उनका नाम क्या है? इसाला रूवन है। उनका नाम क्या है? इसाला रूवन है, जो मार्च 2020 में बनाए गए थे, ठीक है। जो श्रीलंका से क्या करते हैं? बिलोंग करते हैं। जो कहाँ से बिलोंग करते हैं? बिल्कुल श्रीलंका से बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ और अगला क्वेश्चन आ रहा है स्क्रीन पर। ओके, अगला क्वेश्चन आ रहा है स्क्रीन पर, वो ये है, Trade Policy Review TPR, which is often in seen in news, is an important mechanism under which of the following organizations? व्यापार नीति की समीक्षा टीपीआर, जिसे अक्सर समाचारों में देखा जाता है, निम्नलिखित में से किस संगठन के तहत एक महत्वपूर्ण तंत्र है? तो आपको बताना है कि ट्रेड रिव्यू पॉलिसी जो है इनमें से कौन सी संस्था करती है। ट्रेड रिव्यू पॉलिसी जो है इनमें से कौन सी संस्था करती है? तो टीपीआर जो है खूब न्यूज में बनी रही, कंट्री से पूछा गया कि वो जो है ट्रेड पॉलिसी को कैसे कैसे आगे बढ़ाना चाहते हैं, उस पर जो है बैठकें भी होती हैं। तो ये जो टीपीआर है, ट्रेड पॉलिसी रिव्यू, जो अक्सर न्यूज में देखी जाती है, कौन सी कंट्री करती है भाई? वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन करती है। कौन सी कंट्री करती है? World trade organisation. World trade organisation जो संस्था है वो ये टीपीआर ट्रेड पॉलिसी रिव्यू करती है। अगर मैं बात करूं वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की तो इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? जेनेवा स्विट्जरलैंड में है, ठीक है। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर कहां पर है? जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। मुझे एक बात बताओ, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन जो है डब्ल्यूटीओ के नाम से तो बना नहीं था डब्ल्यूटीओ, ठीक है। पहले क्या हुआ करता था? गैट हुआ करता था। पहले क्या हुआ करता था? गैट हुआ करता था, general agreement on tariff and trade. क्या हुआ करता था? General agreement on tariff and trade. GATT को रिप्लेस करके डब्ल्यूटीओ बना था फर्स्ट जनवरी 1995 में, ठीक है। गैट को रिप्लेस करके डब्ल्यूटीओ बना था फर्स्ट जनवरी 1995 में। एसएससी और एसबीआई में क्वेश्चन पूछा गया था कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का मेंबर इंडिया का बना था, तो डेफिनेटली इंडिया का बना था। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का मेंबर 1995 में बना था। अगर मैं बात करूं वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की तो मुझे एक बात बताओ, डब्ल्यूटीओ के एट प्रेजेंट कोई जो है डायरेक्टर जनरल है कि नहीं है? वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के डब्ल्यूटीओ के एट प्रेजेंट कोई डायरेक्टर जनरल है कि नहीं है? वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के एट प्रेजेंट जो है कोई डायरेक्टर जनरल है कि नहीं है? ओके, यस, बहुत बढ़िया। अगर मैं बात करूं तो कौन हुआ करते थे भाई? रॉबर्टो अजीवेडो हुआ करते थे। कौन हुआ करते थे डब्ल्यूटीओ के? रॉबर्टो अजीवेडो हुआ करते थे। एट प्रेजेंट कोई डायरेक्टर जनरल है कि नहीं है डब्ल्यूटीओ के? जल्दी से बता दो, एट प्रेजेंट कोई जो है डायरेक्टर जनरल है कि नहीं डब्ल्यूटीओ के? वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के पहले तो हुआ करते थे कौन? रॉबर्टो अजीवेडो जी, ठीक है ना। रॉबर्टो अजीवेडो जी नहीं है एट प्रेजेंट कोई भी डायरेक्टर जनरल जो है वो नहीं है, ठीक है ना। यस, ओके, चलो नेक्स्ट बात कर रहे हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं। The thousands island are a chain of islands which are located to the north of. हजार द्वीप द्वीपों की एक श्रृंखला है जो किस देश के उत्तर की ओर स्थित है? तो आपने थाउजेंड आइलैंड सुना होगा, हाल ही में जो है प्लेन क्रैश हुआ था, सबसे बड़ी जो दुर्घटना हुई है उसमें आपने थाउजेंड आइलैंड का नाम सुना होगा। तो थाउजेंड आइलैंड ये चेन ऑफ आइलैंड्स है जो लोकेटेड है नॉर्थ ऑफ जकार्ता कोस्ट के। कहां पर लोकेटेड है? नॉर्थ ऑफ जकार्ता कोस्ट के। जकार्ता जो है किसकी कैपिटल है भाई?
इंडोनेशिया की कैपिटल है। जकार्ता किसकी कैपिटल है? इंडोनेशिया की। और इंडोनेशिया की करेंसी क्या है? रुपया है। इंडोनेशिया की करेंसी क्या है? रुपया है, राइट। चलो नेक्स्ट बात कर रही हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं। इनमें से कौन सा मार्शल आर्ट फॉर्म है देश का? इनमें से कौन सा मार्शल आर्ट फॉर्म है देश का? भारत के मार्शल आर्ट फॉर्म में से निम्नलिखित में से कौन सा रूप है? इनमें से कौन कौन से मार्शल आर्ट्स फॉर्म है देश के? तो आपको पता है कि मार्शल आर्ट फॉर्म जो है वहां पर एक उस जगह पर एक जो है क्या भी बनाई जा रही है, पूरी एकेडमी भी तैयार की जा रही है। तो मार्शल आर्ट जो है वो एक तरीके का स्पोर्ट्स इवेंट्स होता है, एक तरीके का गेम होता है। तो इनमें से कौन सा मार्शल आर्ट फॉर्म जो है, अगर मैं बात करूं तो सिलंबम, गोटीपायु और कलारी पट्टू। कलारी पट्टू का नाम तो आपने सुना होगा, कलारी पट्टू का नाम आपने सुना होगा, खेलो इंडिया गेम्स में इसे भी शामिल किया गया है, ठीक है, केरल से, ठीक है। तो सिलंबम, गोटीपुआ और कलारी पट्टू अगर मैं बात करूं तो इनमें से और इन चारों में से कौन-कौन से मार्शल आर्ट्स फॉर्म है देश के, तो इनमें से कौन-कौन से हैं वो ध्यान रखना। फर्स्ट वाला है, थर्ड वाला है और फोर्थ वाला है, मतलब कौन सा नहीं है? गोटी पाउआ जो है ये नहीं है मार्शल आर्ट फॉर्म। तो ये है क्या? ये एक डांस फॉर्म है ओडिशा का, ये एक डांस फॉर्म है कहाँ का? ओडिशा का। बाकी सिलंबम, कलारी पट्टू और थंगटा ये तीनों के तीनों मार्शल आर्ट फॉर्म्स हैं हमारे देश के, ठीक है। तो कलारी पट्टू और थंगटा तो सबने सुना होगा, ध्यान रखना। सिलंबम भी जो है एक मार्शल आर्ट फॉर्म है, लेकिन गोटी पौआ जो है ये ओडिशा का क्या है? डांस फॉर्म है। ये उड़ीसा का क्या है? डांस फॉर्म है। अगर मैं बात करूं तो ये जो गोटी पौआ है इसमें क्या होता है कि जो मेल पार्टिसिपेंट्स होते हैं वो फीमेल पार्टिसिपेंट्स की ड्रेस पहनकर जो है लॉर्ड जगन्नाथ की क्या करते हैं, पूजा करते हैं, तो उसे दर्शाया जाता है। तो ये उड़ीसा का एक क्या है, डांस फॉर्म है। नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, राइट, ठीक है। अगला क्वेश्चन आ रहा है स्क्रीन पर, देखो इस तरीके के क्वेश्चन भी आपको एग्जामिनेशन में देखने को मिलेंगे, थोड़े हायर लेवल के एग्जामिनेशन पर जाओगे, ठीक है। तो ये एमसीक्यूज नहीं होते, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन ही, ये मल्टीपल सिलेक्टिव क्वेश्चन होते हैं जो आप अक्सर देखते हो कि एक सही है, दो सही है, सारे सही है, सारे गलत है, और इनमें जो है आपकी क्लैरिटी बहुत ज्यादा क्या होती है, रिफाइन होती है। तो ऐसे जितने भी कैंडिडेट्स हमारे साथ जुड़े होते हैं जो एसएससी सीजीएल लेवल की या फिर पीएससी या स्टेट लेवल पीएससी की तैयारी करते हो या सिविल सर्विसेज की कर रहे होते हो, तो वो थोड़े इस तरीके के क्वेश्चंस किया करो, मल्टीपल सिलेक्टिव क्वेश्चंस, ताकि आपकी जो थिंकिंग प्रोसेस है और क्या हो, क्लियर हो, क्योंकि इससे बहुत सारी चीजें जो है वो क्या होती है, क्लैरिटी पर आती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं। Khadi Prakritik paint, a first of its kind product with antifungal and antibacterial properties developed by the Khadi and Village Industries Commission, has which of the following as its main ingredient? Khadi और ग्राम उद्योग आयोग द्वारा विकसित एंटी फंगल एंटी गुणों के साथ एक पहला उत्पाद खादी प्राकृतिक पेंट जिसका मुख्य घटक के रूप में निम्नलिखित में से कौन सा है? तो आपको बताना मेन इंग्रेडिएंट कौन सा है खादी प्राकृतिक पेंट का जिसे डेवलप किया है केवीआईसी ने, जिसे डेवलप किया है केवीआईसी ने। तो ड्राई गैस है, मुल्तानी मिट्टी है, चारकोल है या फिर काउडंग है। तो बिल्कुल जो खादी प्राकृतिक पेंट है इसका मेन इंग्रेडिएंट क्या है? तो काउडंग है, ठीक है ना। गोबर जो है इसका मेन इंग्रेडिएंट है। क्या है? गोबर इसका मेन इंग्रेडिएंट है कार्तिक सर। चारकोल नहीं, काउडंग इसका क्या है? मेन इंग्रेडिएंट कहा गया है, ठीक है ना। यस, सिंगल बॉय डांस होता है, बिल्कुल सुजीता ने आंसर दे दिया। नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Which country's government has passed a bill mandating larger companies to ensure that at least one woman serves on their management boards? किस देश की सरकार ने बड़ी कंपनियों के लिए एक बिल पास किया है ताकि यह सुनिश्चित किया जा सके कि कम से कम एक महिला उनके प्रबंध बोर्ड में काम करेंगी ही करेंगी। तो कौन सी कंट्री ने ऐसा बिल पास किया है जिसे मैंडेट कर दिया गया है कि मैनेजमेंट बोर्ड में एक महिला जो है वो रहेगी ही रहेगी, मतलब जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स रहते हैं उसके मैनेजमेंट बोर्ड में एक महिला का होना जो है वो कंपलसरी रहेगा। तो बड़ी कंपनियों के लिए बिल पास किया है किस कंट्री ने? ऑप्शन आपके पास स्पेन, जर्मनी, फ्रांस या फिर इंडोनेशिया। तो किस कंट्री ने इस बिल को पारित किया है? तो बिल्कुल वो कौन सी कंट्री है भाई? जर्मनी है। कौन सी कंट्री है? वो जर्मनी है। जर्मनी की कैपिटल की बात करें तो जर्मनी की कैपिटल क्या है? बर्लिन। कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओगे मुझे जर्मनी की क्या करेंसी, जर्मनी की करेंसी लिखकर बताओगे, मुद्रा लिखकर बताओगे, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आ रहा है, According to the Financial Stability Report FSR report released by the Reserve Bank of India, gross NPA non-performing asset may rise to what percent by September 2021? भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा जारी की गई वित्तीय स्थिरता रिपोर्ट एफएसआर रिपोर्ट के अनुसार सितंबर 2021 तक बैंकों के सकल गैर निष्पादित परिस्थितियां क्या प्रतिशत तक बढ़ सकती हैं? तो नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स की बात की जा रही है, गैर निष्पादित संपत्तियों की। जो पैसा बैंक ने कस्टमर को लोन में देकर रखा है वो पैसा वापस नहीं आया है, तो बहुत तेजी से जो है बैंक से क्या बढ़ रहे हैं, एनपीए बढ़ रहे हैं। ये कहा गया है कि सितंबर 2021 तक जो है एनपीए कितना परसेंट तक पहुंच जाएगा। अगर मैं बात करूं ये जो फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट है, एफएसआर रिपोर्ट है, ध्यान रखना ये कौन निकालता है, आरबीआई निकालता है, जिसमें आरबीआई ने ये कहा है कि सितंबर 2021 तक जो है ग्रॉस एनपीए बैंकों का पहुंच जाएगा, वो कितना पहुंच जाएगा, 13.5%। ठीक है, 7.5% से बढ़कर कहा गया है कि कितना पहुंच जाएगा भाई, 13.5% पहुंच जाएगा। बहुत ज्यादा एनपीए कहा गया है, नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स कहा गया है। अगर मैं बात करूं नॉन परफॉर्मिंग एसेट की, तो जो मेरे बैंक के होनहार है, ध्यान रखना कि नॉन परफॉर्मिंग एसेट बैंकों के लिए एक तरीके का क्रेडिट रिस्क होता है, क्रेडिट जोखिम होता है। क्रेडिट रिस्क का मतलब ये होता है जब बैंक ने कस्टमर्स को लोन दिया है और कस्टमर जो है उसने पैसा वापस नहीं किया, तो बैंक को जो जोखिम आता है वो क्रेडिट रिस्क आता है। और एनपीए को नॉन परफॉर्मिंग एसेट या बैड लोन्स या फिर जंक लोन्स या फिर डिस्ट्रेस लोन्स कह सकते हो, जो 90 दिन के बाद एनपीए हो जाती है प्रॉपर्टी, जिसके लिए सरफेसी एक्ट हमने देखा हुआ है 2002 का, ये बढ़कर कहा गया आरबीआई के द्वारा कि सितंबर 2021।
तक ये कितना परसेंट पहुंच जाएगा? 13.5%, फिलहाल में 7.5% से। अगर मैं बात करूं एफएसआर रिपोर्ट की तो ध्यान रखना फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट हमारे देश में इंडिया के लेवल पर कौन निकालता है? आरबीआई। और अगर पूछा जाए आपसे एग्जामिनेशन में कि ग्लोबल एफएसआर रिपोर्ट कौन निकालता है, मतलब इंटरनेशनल लेवल पर फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट कौन निकालता है कि बैंकों की आर्थिक स्थिति कितनी स्थायी है, कितनी स्टेबल है, तो इंटरनेशनल लेवल पर ये रिपोर्ट कौन निकालता है? आईएमएफ निकालता है, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष निकालता है। तो क्वेश्चन में जो है ध्यान से पढ़ना कि उसने इंडिया की एफएसआर रिपोर्ट पूछी है कि ग्लोबल एफएसआर, क्योंकि वो जानबूझकर एक क्वेश्चन जो है वो मेंशन करके देते हैं। नेक्स्ट बढ़ रहे हैं, कोई बात नहीं, गलत हो गया तो आपको जो है इन्फॉर्मेशन पता होनी चाहिए, वो जरूरी है। चलो नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं। अब देखो बफरिंग तो नहीं हो रही है, नाउ एवरीथिंग इज ओके, अब तो बफरिंग नहीं हो रही है। Next question, who is the author of the book title gazing eastwards of Buddhist monk and revolutionaries in China? Gazing eastwards बौद्ध भिक्षु और चीन में क्रांतिकारी नामक पुस्तक के लेखक कौन है? आपको बताना है gazing eastwards of Buddhist monks and revolutionaries in China. Gazing eastward बौद्ध भिक्षु और चीन में क्रांतिकारी नामक पुस्तक के लेखक कौन है? ऑप्शन है अरुंधति रॉय, मीनाक्षी जैन, प्रिया जायसवाल या फिर रोमिला थापर। अब देख लो, ओके, आपको बताना है बुक का टाइटल है gazing eastwards of Buddhist monk and revolutionaries in China, बौद्ध भिक्षु और चीन में क्रांतिकारी, इस पुस्तक के लेखक कौन है? तो नो डाउट जो है इंपॉर्टेंट पुस्तक है और ये किसकी पुस्तक है? रोमिला थापर की। किसकी बुक है ये? रोमिला थापर की। नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। What is the currency of Philippines? आपको बताना है कि फिलीपींस की करेंसी क्या है, फिलीपींस की मुद्रा क्या है। फिलीपींस की बतानी है क्या करेंसी, फिलीपींस की कैपिटल तो भाई सभी को पता है, फिलीपींस की बतानी है क्या करेंसी, ठीक है ना। आपको बतानी है फिलीपींस की क्या करेंसी, फिलीपींस की कैपिटल क्या है, कैपिटल क्या है फिलीपींस की? तो कैपिटल तो क्या है फिलीपींस की मनीला है। कैपिटल क्या है फिलीपींस की? मनीला है। आपको बताना है कि फिलीपींस की करेंसी इसमें से कौन है, तो बिल्कुल फिलीपींस की करेंसी जो है इसमें से कौन सी है? पेसो है। फिलीपींस की करेंसी कौन सी है? पेसो है। अगर हम बात करें किसके बारे में, एशियन डेवलपमेंट बैंक के बारे में, तो भाई एशियन डेवलपमेंट बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? फिलीपींस में ही लोकेटेड है। अच्छा, एक अवार्ड है, एक अवार्ड है जो फिलीपींस के प्रेसिडेंट के नाम पर बना हुआ है और वो एक एनुअल अवार्ड है इंटरनेशनल लेवल का। कौन सा अवार्ड है इंटरनेशनल लेवल का जो फिलीपींस के प्रेसिडेंट के नाम पर बना हुआ है? तो याद आया कौन सा अवार्ड है? रमन मैग्सेसे अवार्ड है। कौन सा अवार्ड है भाई? रमन मैग्सेसे अवार्ड है भाई, बहुत बढ़िया। रमन मैग्सेसे अवार्ड जो है वो फिलीपींस के प्रेसिडेंट पर बना हुआ है, ठीक है ना। कौन सा अवार्ड है? रमन मैग्सेसे अवार्ड है, जो गवर्नमेंट सर्विस में, पब्लिक सर्विस में, जर्नलिज्म में, लिटरेचर में, इन सारी फील्ड्स में दिया जाता है, जिसकी शुरुआत हुई थी कब? 1958 में, जिसकी शुरुआत कब हुई थी? 1958 में हुई थी। जिसकी शुरुआत कब हुई थी? 1958 में हुई थी। तो रमन मैग्सेसे अवार्ड जो है वो भी किसके नाम पर बना हुआ है? फिलीपींस के प्रेसिडेंट के नाम पर। भाई बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया जो है, बहुत बढ़िया आंसर कर रहे हो सब लोग। अच्छा, कोई मुझे ये बता पाएगा कि रमन मैग्सेसे अवार्ड जो है 2020 का किसे दिया गया? अगर दिया गया तो रमन मैग्सेसे अवार्ड जो है पुरस्कार 2020 का जो है वो किसे दिया गया? अगर दिया गया तो रमन मैग्सेसे अवार्ड 2020 का किसे दिया गया है? तो पहला जो रमन मैग्सेसे अवार्ड है ना 1958 का, वो दिया गया था किन्हें? विनोबा भावे को दिया गया था। किन्हें दिया गया था? विनोबा भावे को दिया गया था सबसे पहला रमन मैग्सेसे अवार्ड। मैं पूछ रही हूँ 2020 का रमन मैग्सेसे अवार्ड क्या किसी को दिया गया है? अगर दिया गया है तो किसको दिया गया है 2020 का रमन मैग्सेसे अवार्ड? और अगर 2020 का रमन मैग्सेसे अवार्ड नहीं मिला है तो 2019 का दिया गया होगा, तो किसे दिया गया है? <clears throat> चलो, रविश कुमार को दिया गया है, बहुत बढ़िया। किसे दिया गया है? रविश कुमार को जो दिया गया है। किरण बेदी जी को भी रमन मैग्सेसे अवार्ड से क्या किया जा चुका है? नवाजा जा चुका है। किसे दिया गया था भाई? बिल्कुल रविश कुमार को दिया गया था, ठीक है, रमन मैग्सेसे अवार्ड। नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला क्वेश्चन आ रहा है, ठीक है ना विकास सर अब तो ओके है। <clears throat> चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं। In which state is the Simlipal national park located? Simlipal राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो आपको बताना है कि सिमलीपाल राष्ट्रीय उद्यान जो है, सिमलीपाल नेशनल पार्क जो है कहाँ पर लोकेटेड है। तो बिल्कुल सिमलीपाल नेशनल पार्क बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जामिनेशन में पूछा जाता है। और ये कहाँ पर स्थित है? ओडिशा में लोकेटेड है। कहाँ पर लोकेटेड है? ओडिशा में लोकेटेड है सिमलीपाल नेशनल पार्क। इसके अलावा ओडिशा में बहुत सारी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें हैं भाई। ओडिशा का चिल्का लेक जो है सबसे पहली, सबसे जो है बड़ी क्या है, रामसर साइट है, और सबसे पहली रामसर साइट भी है किसके साथ? केवलादेव नेशनल पार्क राजस्थान के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं। The Madhubani art originated from which state of India? Madhubani कला की उत्पत्ति भारत के किस राज्य से हुई है? तो आपको बताना है कि मधुबनी जो आर्ट है, मधुबनी कला जो है, ये ओरिजिनेट की गई है किस स्टेट से? तो बिल्कुल मधुबनी आर्ट जो है ओरिजिनेट की गई है किस स्टेट से भाई? बिहार से। कहाँ से ओरिजिनेट की गई है? बिहार से। एक बार ध्यान रखना, मैंने जो है आर्ट फॉर्म्स आपको टेलीग्राम चैनल पर एक बार मेंशन करके दिए थे, जिनका रेलवे का एग्जामिनेशन जो है रिमेनिंग है वो आर्ट फॉर्म जरूर पढ़ लेना, क्योंकि उसमें से क्वेश्चन पूछा जा रहा है और क्वेश्चंस जो है रिपीट हो रहे हैं, मतलब घुमा घुमा कर क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो वो पैटर्न सिमिलर ही चल रहा है। नेक्स्ट बात करें तो आज के current affairs एनालिसिस के साथ, विश्लेषण के साथ जो है शुरुआत करते हैं और फिर लास्ट में थोड़े से और क्वेश्चंस जो है उसे कंटिन्यू करेंगे। तो पहली न्यूज आ रही है वो ये है, IRDAI constitutes panel of experts under Subhash Chandra Khuntia ji to examine availability of health insurance projects. अगर मैं बात करूं insurance regulatory development authority of India की, तो IRDAI ने सुभाष चंद्र खुंटिया जी के तहत, सुभाष चंद्र खुंटिया जी के तहत स्वास्थ्य बीमा उत्पादों की उपलब्धता की जांच करने के लिए विशेषज्ञों का एक पैनल गठित किया है।
तो insurance regulatory development authority of India की अगर हम बात करें जो 1999 में बना था, जिसका हेडक्वार्टर हैदराबाद में लोकेटेड है, इन्होंने अपने ही अपने ही अध्यक्ष सुभाष चंद्र कुंतिया जी के अध्यक्ष में एक पैनल बनाया है, एक कमेटी बनाई है जो ये एग्जामिन करेगी कि सारे लोगों तक हेल्थ इंश्योरेंस की फैसिलिटी, हेल्थ इंश्योरेंस के प्रोडक्ट पहुंच पा रही है कि नहीं पहुंच पा रहे हैं। तो सारे बीमा उत्पादों की उपलब्धता की जांच करने के लिए विशेषज्ञों का एक पैनल गठित किया है, जिसकी अध्यक्षता कौन कर रहे हैं? सुभाष चंद्र कुंतिया जी कर रहे हैं, जो आईआरडीएआई के क्या है, अध्यक्ष हैं। अगर मैं बात करूं तो insurance regulatory development authority of India ने जो पैनल बनाया है, इस पैनल को नाम क्या दिया गया है? Health insurance advisory committee. Health insurance advisory committee, ये जो कमेटी है इसकी अध्यक्षता करेंगे आईआरडीएआई के चेयरपर्सन सुभाष चंद्र कुंतिया जी, ठीक है ना। इसके अलावा जो है ये कमेटी एक साल के लिए काम करेगी, ये कमेटी एक साल के लिए काम करेगी। इस पैनल, इस कमेटी का उद्देश्य है क्या? तो इस कमेटी का उद्देश्य ये है कि सारे लोगों तक जो है हेल्थ इंश्योरेंस के प्रोडक्ट पहुंचाना, कैसे जो है इन प्रोडक्ट्स को पहुंचाना है गवर्नमेंट की हेल्प लेकर या other private companies, private insurance companies की हेल्प लेकर, कैसे कैसे जो है लोगों तक हेल्थ इंश्योरेंस की अवेलेबिलिटी और अफोर्डेबिलिटी पहुंचाना है ताकि आसानी से ट्रीटमेंट किया जा सके। ये जो कमेटी है इसमें और भी मेंबर्स आप देख रहे हो, तो ये जो कमेटी है इसमें और मेंबर्स की बात करें तो वो कौन-कौन है? नचिकेत मोर जी हैं, ए के चंद जी हैं, बी के मोहंती, के हरि प्रसाद, ये सब जो है इस कमेटी के क्या है, मेंबर्स हैं। नेक्स्ट बात करें, अगली न्यूज की तरफ बढ़ रहे हैं। नवीन पटनायक ने इनॉग्रेट किया India's first fire park in Bhubaneswar Odisha. ठीक है, नवीन पटनायक जी ने भुवनेश्वर में भारत के पहले फायर पार्क का क्या कर दिया, उद्घाटन किया है। तो बात पहले क्लियर हो गई थी कि फायर पार्क जो है वो बनाया जा रहा है। अब फाइनली जो है फायर पार्क भुवनेश्वर ओडिशा में इसकी क्या कर दी गई है, ई लॉन्चिंग कर दी गई है। आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो कि नवीन पटनायक जी को। अच्छा, ये फायर पार्क जो है इसमें आग नहीं लगती रहेगी। इस फायर पार्क में होगा क्या, इस फायर पार्क में फायर से रिलेटेड सारी चीजें बताई जाएंगी, मतलब फायर सेफ्टी के बारे में, किस तरीके से जो है फायर सेफ्टी रखी जा सके, कैसे कैसे जो है फायर एक्सटिंग्विशर्स का इस्तेमाल किया जाता है, किन किन चीजों का इस्तेमाल करके जब आग लगे तो उससे लड़ा जा सकता है। स्पेशली चिल्ड्रंस को क्या दी जाएगी, ट्रेनिंग प्रोवाइड की जाएगी, ठीक है ना। तो Odisha fire and disaster response academy campus बना दिया गया है बारामुंडा भुवनेश्वर में। तो अपनी तरीके का ये सबसे पहला क्या है, फायर पार्क है। ओडिशा फायर सर्विस की ये एक यूनिक इनिशिएटिव है जिसमें कैसे प्रोवाइड की जाएगी ट्रेनिंग उसके बारे में सारी चीजें जो है वो गाइड की जाएंगी। इसके अलावा ओडिशा सरकार ने ही एक ऑनलाइन पोर्टल भी क्या कर दिया है, लॉन्च कर दिया है, जिसका नाम क्या है, अग्निशमन सेवा। ठीक है, अग्निशमन सेवा नाम का एक ऑनलाइन पोर्टल भी लॉन्च किया गया है जिसमें फायर फाइटिंग इक्विपमेंट से रिलेटेड पूरी ट्रेनिंग वहां पर ऑनलाइन जरिए भी बताई गई है। तो ध्यान रखना है, पहला फायर पार्क जो है वो कहां पर बनाया गया है? भुवनेश्वर ओडिशा में जो है फर्स्ट ऑफ इट्स काइंड इसे क्या कर दिया गया है, इसकी ई लॉन्चिंग कर दी गई है, जिसमें अवेयरनेस फैलाई जाएगी बेसिक फायर सेफ्टी मेजर्स की और स्पेशली स्टूडेंट्स को जो है कैसे इस्तेमाल किया जाता है फायर एक्सटिंग्विशर्स को, इन सब की ट्रेनिंग दी जाएगी ताकि डिजास्टर के समय खुद ब खुद जो है लोग अपनी क्या कर पाए, मदद कर पाए। नेक्स्ट बात कर रहे हैं इसी से रिलेटेड जो है और भी न्यूज में बनी रही चीजें ओडिशा की, तो 11 सितंबर 2020 में ओडिशा के चीफ मिनिस्टर नवीन पटनायक जी ने ही नेशन वाइड स्टेट में, ठीक है, अपने राज्य में एक स्कीम लॉन्च की थी, गरिमा नाम की स्कीम लॉन्च की थी। कौन सी? गरिमा। वो गरिमा गृह अलग था, ये गरिमा नाम की स्कीम थी जिसे ओडिशा सरकार ने लॉन्च किया था। इसमें था क्या, जो डिग्निटी है सैनिटेशन वर्कर्स की उसे क्या किया जा सके, मेंटेन किया जा सके। जो सीवेज और सैनिटेशन वर्कर्स हैं उनकी डिग्निटी को मेंटेन किया जा सके, उन्हें सेफ्टी प्रोवाइड करने के लिए गरिमा नाम की योजना भी शुरुआत की गई थी। ठीक है, महात्मा गांधी जी को ये स्कीम डेडिकेटेड थी। अगर मैं बात करूं तो ओडिशा ने टॉप पोजीशन भी हासिल की थी किसमें, अमृत योजना में। किसमें? अमृत स्कीम में। और अमृत का फुल फॉर्म क्या होता है? Atal mission for rejuvenation and urban transformation, मतलब शहरी इलाकों को ट्रांसफॉर्म करना, उनकी रूपरेखा बदलना। अमृत स्कीम में ओडिशा ने टॉप पोजीशन भी हासिल की थी और ओडिशा ने गरिमा नाम की एक योजना भी लॉन्च की थी जिसमें सैनिटेशन वर्कर्स की डिग्निटी को मेंटेन करने की बात की गई थी। ओडिशा की बात करें तो ओडिशा में एक तो हमने सिमलीपाल नेशनल पार्क देखा था और एक कौन सा है, भीतरकनिका जो है नेशनल पार्क लोकेटेड है। इसके अलावा चिलिका लेक लोकेटेड है, ये सब सभी को पता है। अगली बात, टेम्पल सिटी ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है भाई? भुवनेश्वर को। ठीक है, टेम्पल सिटी ऑफ इंडिया किन्हें कहा जाता है? भुवनेश्वर को। स्पोर्ट्स कैपिटल ऑफ इंडिया भी किसे कहा जाता है? भुवनेश्वर को। और सिल्वर सिटी ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है? कटक को। ये तीनों चीजें क्या रखनी है, ध्यान रखनी है। Temple city of India Bhubaneswar को, sports capital of India Bhubaneswar को और सिल्वर सिटी ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है? कटक को कहा जाता है। यस, ओके, चलो, very good morning Shruti ma'am, बहुत लेट हो गए हो। <clears throat> यस बिल्कुल, नवीन पटनायक जी के पापा के उपलक्ष्य में जो है राउरकेला में सबसे बड़ा स्टेडियम जो है वो बन रहा है, बीजू पटनायक जी के नाम पर बनाया जा रहा है। बहुत बढ़िया, thank you so much. Okay, Rohit sir ने जो है इन्फॉर्मेशन शेयर कर दी है। चलो नेक्स्ट बढ़ रहे हैं, ठीक है। नहीं प्रिया मैम, अभी एसबीआई अप्रेंटिस की जो है एग्जाम डेट नहीं आई है, जैसी आएगी भाई हल्ला तो मची जाना है। बिल्कुल लास्ट में विकास सर टेलीग्राम चैनल का नाम मेंशन कर दिया जाएगा, वैसे ऊपर जो है रोहित सर ने मेंशन कर दिया है, सिलेक्शन विद चांदनी के नाम से आप सर्च कर सकते हो। नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगली न्यूज की तरफ और अगली न्यूज आ रही है आरबीआई की तरफ से, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की तरफ से। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने सिक्स मेंबर वर्किंग ग्रुप बनाया है to regulate digital lending frauds. Head इसे कर रहे हैं जयंत कुमार दास जी, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं जो आरबीआई के। तो आरबीआई ने, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने छह सदस्यीय एक वर्किंग ग्रुप बनाया है, एक कमेटी बनाई है, किसके लिए? डिजिटल लेंडिंग फ्रॉड्स। अब देखो लोन जो है वो भी डिजिटल बांटे जा रहे हैं, हर चीज जो है क्या हो रही है, डिजिटल हो रही है, तो उससे रिलेटेड जो है उससे बचने के लिए क्या बनाया गया है?
अब देखो अब तो नहीं हो रही बफरिंग, उससे रिलेटेड जो है उससे बचने के लिए क्या बनाई है, एक कमिटी की है और उस कमेटी की अध्यक्षता कौन कर रहे हैं, जयंत कुमार दास जी कर रहे हैं, जो एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं किससे, आरबीआई के। तो लोन्स जो डिजिटली बांटे जा रहे हैं उसमें भी क्या हो रहा है, बहुत सारे फ्रॉड्स हो रहे हैं। इसके अलावा हर स्कीम जो है वो डिजिटली काम कर रही है, तो उसके फ्रॉड्स को देखते हुए ये कमेटी बनाई है, सिक्स मेंबर की कमेटी बनाई है आरबीआई ने। अध्यक्षता कौन कर रहे हैं, जयंत कुमार दास जी, जो एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं किसके, आरबीआई के। एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं किसके, आरबीआई के। अब आरबीआई ने जो वर्किंग ग्रुप बनाया है ये डिजिटल लेंडिंग एक्टिविटीज को पूरी तरीके से वॉच करेगा। जो बीच-बीच में अनरेगुलेटेड प्लेयर्स आ जाते हैं, मतलब अनऑथराइज्ड प्लेयर्स आ जाते हैं, जो फ्रॉड्स करते हैं किसमें, डिजिटल लेंडिंग स्पेस में, इसके लिए इस कमेटी को बनाया गया है। ये जो छह सदस्यीय कमेटी बनी है इसमें फोर मेंबर्स हैं आरबीआई के इंटरनल और दो जो है एक्सटर्नल मेंबर्स को शामिल किया गया है। इस कमेटी की अध्यक्षता कर रहे हैं जयंत कुमार दास जी, जो एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं किसके, आरबीआई के। इसके अलावा जो है आप बाकी मेंबर्स के नाम भी देख सकते हो, ठीक है। बाकी मेंबर्स के नाम इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी मैंने नाम जो है वो मेंशन कर दिए हैं बाकी मेंबर्स के भी। तो चार मेंबर्स आरबीआई के इंटरनल मेंबर्स रहेंगे आरबीआई के वर्किंग ग्रुप से, और इसके अलावा दो एक्सटर्नल मेंबर्स को इस वर्किंग ग्रुप में क्या किया गया है, शामिल किया गया है। इस वर्किंग ग्रुप का जो छह सदस्यीय कमेटी बनी है इसका जो है रोल क्या रहेगा, तो ये जो है पूरी तरीके से वॉच करेगी डिजिटल लेंडिंग प्लेटफॉर्म्स को। ऑनलाइन तरीके से जो लोन बांटे जा रहे हैं, मोबाइल लेंडिंग हो रही है, मोबाइल से जो लोन डिस्बर्स किए जा रहे हैं उसमें बहुत सारे फ्रॉड्स देखने को मिले हैं, बहुत सारी कंप्लेंट्स आ रही हैं। तो फेयर प्रैक्टिसेस कोड रहे डिजिटल लेंडिंग प्लेयर्स में भी, इन सबको वॉच करने के लिए ये कमेटी बनाई गई है, ताकि डेटा प्रिवेसी और डेटा सिक्योरिटी और डेटा को गवर्न करने की प्रोसेस को रोबस्ट किया जा सके और आसान बनाया जा सके। नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगली न्यूज की तरफ। तो आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो सोशल एक्टिविस्ट, सामाजिक कार्यकर्ता और पद्मश्री अवार्डी और पद्मश्री अवार्डी डी प्रकाश राव जी को, जिनका हाल ही में जो है सिर्फ 63 इयर्स की एज में क्या हो गया है, निधन हो गया है। तो आप देख रहे हो कि कितने खुश हैं ये, ठीक है। थोड़ी थोड़ी खुशी जो है इनके लिए कितनी मायने रखती है। तो बिल्कुल जो है सोशल एक्टिविस्ट रहे, सामाजिक कार्यकर्ता रहे डी प्रकाश राव जी, जिनका हाल ही में क्या हो गया, निधन हो गया है। और प्राइम मिनिस्टर ने कल ट्विटर पे ट्वीट करके जो है कॉन्डोलेंसेस भी दिए हैं बिल्कुल। तो डी प्रकाश राव जी जिन्हें जो है ये टी सेलर थे, चाय बेचते थे, ठीक है, ये टी सेलर थे और जितना भी पैसा ये कमाते थे वो बच्चों जो स्लम एरियाज में, झुग्गी झोपड़ियों में जो बच्चे रहते हैं उनकी एजुकेशन में क्या किया करते थे, खर्च किया करते थे। उसी के लिए इन्हें जो है क्या दिया गया था, पद्मश्री अवार्ड से इन्हें नवाजा गया था। तो ये सोशल एक्टिविस्ट थे, ध्यान रखना, सामाजिक कार्यकर्ता थे। नाम क्या था, डी प्रकाश राव जी, जिनका हाल ही में निधन हो गया है। ये टी सेलर थे जो बेस्ड थे कटक में, कटक में जो है चाय बेचते थे और अपनी पूरी अर्निंग जो है ये एजुकेट करने में लगा देते थे स्लम चिल्ड्रंस को, ठीक है। इनका जो है एक स्कूल भी चलता था, आशा ओ आश्वासना, ठीक है, आशा ओ आश्वासना इनका एक स्कूल भी चलता था जो इन्होंने जो है स्टार्ट किया था, वर्ष 2000 में ही स्टार्ट किया था। इन्हें पद्मश्री अवार्ड से नवाजा गया था 2019 में, इन्हें पद्मश्री अवार्ड से नवाजा गया था 2019 में।
इनके कंट्रीब्यूशन को कि किस तरीके से जो है एजुकेशन को महत्व देते हैं। ये जो है प्रकाश राव जी एक वेल नोन ब्लड डोनर के तौर पर भी जाने जाते हैं, जिन्होंने बहुत बार जो है ब्लड भी डोनेट किया है। तो बिल्कुल आप जो है खुशी देख पा रहे हो दूसरों की मदद करने में। नेक्स्ट बढ़ रहे हैं, यस बिल्कुल नेक्स्ट बढ़ रहे हैं और अगली न्यूज की तरफ बढ़ रहे हैं। और अगली न्यूज जो है वो हम बात करेंगे द हिंदू, पीटीआई और इंडियन एक्सप्रेस के, जिसकी मतलब जो इंपॉर्टेंट न्यूज पेपर्स हैं, ऑल इंडिया रेडियो, इन सब के बारे में बात करेंगे। और सबसे पहली न्यूज है भारती एयरटेल। भारती एयरटेल ने एमओयू साइन किया है, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन की है किसके साथ? NSIC, national small industries corporation के साथ। किसके साथ? NSIC, national small industries corporation के साथ। किस लिए? ताकि एमएसएमई में पूरी तरीके से डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन लेकर आ सके, लघु उद्योगों को डिजिटली क्या किया जा सके, कनेक्ट किया जा सके और आत्मनिर्भर भारत का जो मोटिव है मोदी जी का उसे क्या किया जा सके, आगे बढ़ाया जा सके। उसके लिए भारती एयरटेल ने एमओयू साइन किया है एनएसआईसी के साथ, नेशनल स्मॉल इंडस्ट्रीज कॉर्पोरेशन के साथ। अगर हम बात करें नेशनल स्मॉल इंडस्ट्रीज कॉर्पोरेशन की, तो ये जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंडर काम करती है, मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई के अंदर काम करती है। 1955 में ये बनी थी। ये एक जो है संस्था है और जिसके सीएमडी है कौन? विजेंद्र, और हेडक्वार्टर है इसका कहां पर? न्यू दिल्ली में। भारती एयरटेल की बात करें तो चेयरमैन सुनील भारती मित्तल जी हैं और हेडक्वार्टर कहां पर लोकेटेड है? बिल्कुल न्यू दिल्ली में लोकेटेड है। तो किस तरीके से एमएसएमई लघु उद्योगों की प्रोडक्ट की मार्केटिंग की जाए, उन्हें जो है कनेक्ट किया जाए ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर, जिससे आसानी से इनके द्वारा बनाए जा रहे प्रोडक्ट्स जो है वो ऑल ओवर वर्ल्ड जो है, इंडिया ही नहीं ऑल ओवर वर्ल्ड भी जो है फैले। ठीक है, तो उसके लिए भारती एयरटेल ने एनएसआईसी के साथ क्या किया है, एमओयू साइन किया है। नेक्स्ट न्यूज की तरफ बढ़ रहे हैं। सबरीमाला टेम्पल जो है वहां पर जो है मकारा विलक्कू फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाना है और आप जो है स्क्रीन पर लाइन देख सकते हो सबरीमाला मंदिर में। अब मुझे कमेंट बॉक्स में ये लिखकर बता दो कि ये जो सबरीमाला टेम्पल है ये कहाँ पर लोकेटेड है। भाई सबरीमाला जो है टेम्पल ये कहाँ पर लोकेटेड है? तो सबरीमाला टेम्पल जो है ऑल सेट हो चुका है। आप जो लाइन देख रहे हो, लोगों की लाइन जो है जुट गई है, क्योंकि यहाँ पर जो है मकर विलक्कू फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाना है। ठीक है, मकर विलक्कू फेस्टिवल जो है सेलिब्रेट किया जाना है सबरीमाला टेम्पल में। तो सबरीमाला टेम्पल जो है ये कहाँ पर लोकेटेड है भाई? केरला में लोकेटेड है। कहाँ पर लोकेटेड है? केरला में लोकेटेड है। अगर हम बात करें तो ये जो है पेरियार टाइगर रिजर्व के अंदर बना हुआ है। ठीक है, पेरियार टाइगर रिजर्व के अंदर बना हुआ है सबरीमाला टेम्पल। कहाँ पर लोकेटेड है? बिल्कुल केरला में लोकेटेड है। तो बहुत न्यूज में बना रहता है सबरीमाला टेम्पल, आप न्यूज में अक्सर देखते रहते हो। नेक्स्ट बात कर रहे हैं, अगली न्यूज की तरफ बढ़ रहे हैं। तो भाई फ्लिपकार्ट ने फ्लिपकार्ट ने जो है कोलैबोरेशन कर लिया है किसके साथ? नीति आयोग के साथ। फ्लिपकार्ट ने कोलैबोरेशन कर लिया है किसके साथ? नीति आयोग के साथ। किस लिए जो है कोलैबोरेशन किया गया है?
वुमेन एंटरप्रेन्योरशिप प्लेटफॉर्म जो है वो क्या चलाया जाएगा, पूरी तरीके से चलाया जाएगा। वुमेन एंटरप्रेन्योरशिप प्लेटफॉर्म के लिए जो है इसने फ्लिपकार्ट ने नीति आयोग के साथ क्या किया है, अग्रीमेंट साइन किया है, जिसमें जो महिला उद्यमी है उनको आगे बढ़ाने की क्या की जाएगी, बातचीत की जाएगी। ठीक है, तो उसके लिए जो है ये अग्रीमेंट साइन हुआ है फ्लिपकार्ट और नीति आयोग के बीच में, महिला उद्यमों को आगे बढ़ाना, किस तरीके से जो है उन्हें सारी क्लैरिटी प्रोवाइड करना, जीएसटी से रिलेटेड ट्रेनिंग देना, फंडिंग कहाँ कहाँ से उन्हें मिल पाएगी ये बताना, इसके अलावा पैंडेमिक और प्रोग्रेशन की सिचुएशन में कैसे अपने बिजनेस को एनेबल करना, तो महिलाओं को उद्यमिता बनाने के लिए, उद्यमिता प्रोवाइड करने के लिए और उन्हें ट्रेनिंग प्रोवाइड करने के लिए फ्लिपकार्ट ने नीति आयोग के साथ मिलकर विमेन एंटरप्रेन्योरशिप प्लेटफॉर्म को क्या कर दिया है, लॉन्च कर दिया है। अगर हम बात करें फ्लिपकार्ट की तो फ्लिपकार्ट के सीईओ कल्याण कृष्णमूर्ति हैं। हेडक्वार्टर कहां पर लोकेटेड है, बेंगलुरु कर्नाटका में। नीति आयोग की अगर मैं बात करूं तो नीति आयोग कब बना था, तो नीति आयोग बना था 1 जनवरी 2015 में। कब बना था, 1 जनवरी 2015 में। कल के रेलवे एग्जामिनेशन का क्वेश्चन रहा कि नीति आयोग जो है वो बना था। ओके जुझर सिंह बिल्कुल जो है मैं देख रही हूँ, ठीक है। ओके रश्मिता मैम <clears throat> चलो तो बढ़िया से जो है पढ़ाई करना जिनके भी एग्जामिनेशन लाइंड अप है। नीति आयोग को 1 जनवरी 2015 में बनाया गया था और ध्यान रखना फ्लिपकार्ट और नीति आयोग मिलकर वर्ल्ड एंटरप्रेन्योरशिप प्लेटफॉर्म पर वर्क करेंगे, जिसमें महिलाओं की उद्यमिता को और बढ़ावा दिया जाएगा। नेक्स्ट बात कर रहे हैं अगली न्यूज की तरफ, तो 11 जनवरी को union minister of environment forest and climate change minister Prakash Javadekar ji जो हैं उन्होंने एक रिपोर्ट रिलीज की है जिसका नाम रहा management effectiveness evaluation. Management effectiveness evaluation, ये जो मैनेजमेंट इफेक्टिवनेस इवैल्यूएशन रिपोर्ट को लॉन्च किया गया है, ये रिपोर्ट 146 नेशनल पार्क्स और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज जो वन्य अभ्यारण्य है उनकी एक रिपोर्ट निकाली गई। किस तरीके से जो है यहाँ पर फॉरेस्ट डिपार्टमेंट मैनेजमेंट करता है उससे रिलेटेड ये रिपोर्ट निकाली गई है। Management effectiveness evaluation report 146 national parks, राष्ट्रीय उद्यान और वन जीव अभ्यारण्य पर इस रिपोर्ट को निकाला गया है। ये रिपोर्ट 2018-19 का डेटा प्रेजेंट कर रही है कि कितना अच्छा मैनेजमेंट किया गया है किस नेशनल पार्क में। अगर मैं बात करूं तो टॉप पर रहा कौन सा, टॉप पर रहा तीर्थन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। टॉप पर रहा कौन सा, तीर्थन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी वन्यजीव अभ्यारण्य हिमाचल प्रदेश का। ग्रेट हिमालय नेशनल पार्क दूसरे नंबर पर रहा हिमाचल प्रदेश का। सैनज वाइल्ड लाइफ सेंचुरी वन्यजीव अभ्यारण्य हिमाचल प्रदेश का, ये तीसरी पोजीशन पर रहा। Raiganj wild life sanctuary West Bengal का ये चौथी पोजीशन पर रहा और Jaldapara national park West Bengal का ये भी रहा जिसने पोजीशन हासिल की है। तो ये टॉप 5 जो है नेशनल पार्क्स और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज की रिपोर्ट आई है। 146 नेशनल पार्क्स पर इस रिपोर्ट को निकाला गया है और 5 राष्ट्रीय उद्यान और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज की ये लिस्ट दी हुई है जिसमें फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने सबसे अच्छा मैनेजमेंट किया है और सबसे अच्छा स्कोर हासिल किया है।
ठीक है, ये जो फ्रेमवर्क है ये टेस्ट करता है effectiveness of protected areas in India कि किस तरीके से इन राष्ट्रीय उद्यानों को और वन्यजीव अभ्यारण्य को प्रोटेक्ट किया जा रहा है। अब देखो ये सारे के सारे, ये सारे के सारे जो है इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क्स रहेंगे या वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हो गए, और कुछ जो है हम अपने सेशंस में ऑलरेडी करते भी जा रहे हैं। ठीक है, तीर्थन हो गया, ग्रेट हिमालयन, सैनिच हो गया हिमाचल प्रदेश में, रायगंज, जल्दापारा ये कहाँ पर हो गया, वेस्ट बंगाल में हो गया। ठीक है ना, कोई बात नहीं अर्चना मैम, आपको पीडीएफ में जो है साफ साफ दिखेगा। ठीक है, वहां से एक बार क्या कर लेना, एक बार रीड जरूर कर लेना कि कौन सा नेशनल पार्क जो है वो कहाँ पर लोकेटेड है, क्योंकि नेशनल पार्क्स की लिस्ट इंपॉर्टेंट रहेगी जो टॉप फाइव के रहेंगे। नेक्स्ट बात कर रहे हैं अगली न्यूज की तरफ, तो भाई cabinet committee on security CCS जो है, कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी, उसने अप्रूव कर दिया है 83 Tejas fighters for Indian air force. ठीक है, 47,000 करोड़ की ये डील हुई है जो राजनाथ सिंह जी के द्वारा कहा गया है कि ये गेम चेंजर रहेगी। तो ध्यान से सुनना, cabinet committee on security, cabinet committee on security ने अप्रूव ये कर दिया है कि 83 Tejas, 83 Tejas light combat aircraft, 83 Tejas light combat aircraft जो है जिसे बना रहा है कौन, H A L, Hindustan Aeronautics Limited, किसके लिए, इंडियन एयर फोर्स के लिए बना रहा है। और इस पूरे प्रोजेक्ट को अप्रूवल मिल गया है कि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड जो है 83 तेजस लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट जिन्हें आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो, ये बनाएगा इंडियन एयरफोर्स के लिए। और टोटल अमाउंट जो लगेगा, टोटल कॉस्ट कही गई है वो कितनी लगेगी, 47,000 करोड़ जो है वो लगेगी। तो बिल्कुल अगर मैं बात करूं तो ये एक इंपॉर्टेंट जो है, अ, अप्रूवल रहा जो कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी ने दिया है। तो कैबिनेट की मीटिंग हुई प्रधानमंत्री मोदी जी की अध्यक्षता में और उसमें जो है ये डिसीजन ले लिया गया है। तो आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो तेजस को। नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगली न्यूज की तरफ, तो 11 सिटीज में कोवैक्सीन के शिपमेंट जो है वो पहुंच चुके हैं। भारत बायोटेक ने डिस्पैच कर दिया है अपना पहला बैच और डिस्पैच किया गया है कहां से, हैदराबाद से। 11 शहरों में कोवैक्सीन के शिपमेंट जो है वो पहुंच चुके हैं। काउंटडाउन बिगिन हो गया है, जो 16 जनवरी से सबसे बड़ी वैक्सीनेशन ड्राइव की शुरुआत होने वाली है, उसका काउंटडाउन जो है वो चालू हो चुका है। तो अगर मैं बात करूं तो कोवैक्सीन जो है वो भारत बायोटेक की वैक्सीन है जिसका शिपमेंट 11 सिटीज में ऑलरेडी क्या हो चुका है, पहुंच चुका है। सरकार ने ये कहा है कि 295 रुपीस का एक डोज पड़ेगा, 295 रुपीस का एक डोज पड़ेगा, ठीक है ना। तो Indian Council of Medical Research of National Institute of Virology पूरी तरीके से क्या करेगी, इस पे काम करने वाली है। 295 रुपीस का एक डोज जो है वो पड़ेगा किसका, कोवैक्सीन का। चलो नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगली न्यूज की तरफ। तो ये हमने देख लिया कि आरबीआई ने एक वर्किंग ग्रुप बनाया है डिजिटल लेंडिंग पर, आरबीआई ने एक वर्किंग ग्रुप बनाया है डिजिटल लेंडिंग पर, और जो है ये जो वर्किंग ग्रुप बनाया है आरबीआई ने डिजिटल लेंडिंग पर, इसकी अध्यक्षता कौन कर रहे हैं, जयंत कुमार दास जी कर रहे हैं, जो एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं किसके, आरबीआई के। तो ये न्यूज हम ऑलरेडी कवर अप कर चुके हैं, जो न्यूज़पेपर की कटिंग में भी रहा है आज द हिंदू में। इसके अलावा अगर हम बात करें तो किर्गिस्तान के भाई नए प्रेसिडेंट बन गए हैं, किर्गिस्तान के नए प्रेसिडेंट बन गए हैं, नाम बहुत ही खतरनाक है और नाम है क्या, जपराव सादिर नुर्गोविच, ठीक है, जपराव सादिर नुर्गोविच जो है किर्गिस्तान के नए प्रेसिडेंट नियुक्त हो गए हैं। आप जो है जपराव से ही बस याद रखना। किर्गिस्तान जो है उसकी कैपिटल क्या है? बिश्केक और करेंसी क्या है? सोम है किर्गिस्तान की। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो अगली न्यूज की तरफ बढ़ रहे हैं तो एक इंपॉर्टेंट बुक निकल कर आई है, फिर से नाम है unscripted conversations on life and cinema. तो सिनेमा पर बेस्ड है unscripted conversations on life and cinema. ये बुक जो है किसने लिखी है? तो विधु विनोद चोपड़ा ने लिखी है और इसके अलावा जो है अभिजात जोशी ने इस बुक को क्या किया है, लिखा है। तो विधु विनोद चोपड़ा के बारे में तो आपने नाम सुना ही होगा इनका। ये जो है विनोद चोपड़ा फिल्म्स और विनोद चोपड़ा प्रोडक्शंस के क्या है, एक इंपॉर्टेंट फाउंडर है। इनकी बहुत सारी जो है वेल नोन फिल्म देखी है आपने, जैसे कि मुन्ना भाई फिल्म सीरीज देखी है, मुन्ना भाई एमबीबीएस लगे रहो, मुन्ना भाई थ्री इडियट्स, इसके अलावा परिंदा, ये सारी जो मूवीज हैं वो किसकी थी? विनू विनोद चोपड़ा की थी। तो unscripted conversations on life and cinema इस बुक को लिखा है किसने? विधु विनोद चोपड़ा ने। नेक्स्ट बात कर रहे हैं तो जल्दी से बता दो कि सब लोग जो है अब एमसीक्यू के लिए रेडी हो कि नहीं। तो हम इसमें स्टैटिक और करंट के पूरे के पूरे क्वेश्चंस जो है कवर करने वाले हैं। भाई 300 से ज्यादा लोग जो है जुड़े हुए हैं हमारे साथ, ठीक है। निर्मला, जैसे हम कहते हैं कि उनका नाम कैसा है, वैसे वो भी कहते होंगे कि हमारे नाम जो है कितने अजीब है, तो उनके लिए हमारे नाम भी अजीब है, जैसे हमारे लिए जो है उनके नाम क्या होते हैं, बिल्कुल यूनिक रहते हैं। तो जल्दी से सब लोग बता दो रेडी हो कि नहीं। तो भाई 350 से जितने भी लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं कमेंट बॉक्स में आकर आंसर देना, क्या कर देना, स्टार्ट कर देना। और एक भी कोई आंसर जो है अब गलत नहीं होना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चंस जो है अभी के न्यूज के हैं, ठीक है ना। एक भी आंसर अब गलत नहीं होना चाहिए। ओके यस, तो पहला क्वेश्चन आ रहा है स्क्रीन पर और वो ये है, Khadi and Village Industries Commission has launched India's first cow dung based paint called Khadi Prakritik Paint. Where is the headquarter of KVIC? आपको बताना है Khadi and Village Industries Commission का हेडक्वार्टर मुख्यालय कहाँ पर लोकेटेड है। KVIC Khadi and Village Industries Commission का हेडक्वार्टर जो है कहाँ पर लोकेटेड है। केवीआईसी का हेडक्वार्टर जो है कहाँ पर लोकेटेड है। Khadi and Village Industries Commission का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है। तो बिल्कुल Khadi and Village Industries Commission भाई इंपॉर्टेंट रहेगा, न्यूज में छाया हुआ है। Khadi and Village Industries Commission headquarter कहाँ पर लोकेटेड है? मुंबई में। हेडक्वार्टर कहाँ पर लोकेटेड है? मुंबई में लोकेटेड है। और अगर हम बात करें Khadi and Village Industries Commission की, तो ये लोकेटेड है मुंबई में। कब बना था? 1956 में बना था। कब बना था? 1956 में बना था। एमएसएमई मिनिस्ट्री के अंडर ये काम करता है, micro small medium enterprises ministry के अंडर काम करता है। और मिनिस्टर कौन है? नितिन गडकरी जी हैं। Khadi and Village Industries Commission के चेयरमैन कौन है? Khadi and Village Industries Commission के चेयरमैन कौन है? तो बिल्कुल चेयरमैन कौन है? विनय कुमार सक्सेना जी हैं। Khadi and Village Industries Commission के चेयरमैन कौन है भाई? विनय कुमार सक्सेना जी हैं, Khadi and Village Industries Commission के चेयरमैन। बहुत बढ़िया। तूफान कुमार जुड़े हुए हैं, अच्छा तूफान कुमार है, भीमा राणा जुड़े हुए हैं, चहल सर आ गए हैं, ओके, अंगद सर जुड़े हुए हैं, बहुत बढ़िया। Chandra sir, Bharti ma'am, Praveen sir, Ashutosh sir, Archana ma'am, alone monster, Rohit sir बहुत बढ़िया, संजय सर।
ओके, तारकेश्वर सर जुड़ गए हमारे साथ, पीयूष सर, मधुमय, बीमाराना, सोनू सर, बहुत बढ़िया, किरण मैम। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है गोपाल सर स्क्रीन पर, वो ये है, to supply Covaxin to which country Bharat Biotech has inked pact with the Princesa Medel Santos. Covaxin को किस देश में आपूर्ति करने के लिए भारत बायोटेक ने प्रिंसेसा मेडिकामेंटोस के साथ जो है एक समझौता किया है? तो प्रिंसेसा मेडिकेंटो मेंटोस ये जो है इसके साथ समझौता किया गया है भारत बायोटेक के द्वारा। अब आपको बताना है कि किस कंट्री में जो है कोवैक्सीन को सप्लाई करने के लिए इस अजीब नाम वाली फार्मास्यूटिकल कंपनी के साथ भारत बायोटेक ने समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। तो ये जो है प्रिंसिया मेडिकामेंटोस ये जो लोकेटेड है ये कहाँ की है? ब्राजील की है। तो कोवैक्सीन को सप्लाई करने के लिए ब्राजील की फार्मास्यूटिकल कंपनी प्रिंसेसा के साथ भारत बायोटेक ने क्या किया है? समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। ब्राजील की अगर मैं बात करूं तो ब्राजील की कैपिटल क्या है? ब्राजीलिया है। भाई रियो डी जेनेरियो मत कराना, रियो डी जेनेरियो जो है सबसे बड़ी सिटी है ब्राजील में, और ब्राजील की करेंसी क्या है? वो ओरिजिनल वाला रियल, वो रियल फ्रूट जूस वाला रियल है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं। Which country has hosted the fourth One Planet Summit in cooperation with the United Nations and the World Bank? संयुक्त राष्ट्र और विश्व बैंक के सहयोग से किस देश ने चौथे वन प्लैनेट समिट की मेजबानी की थी? तो वन प्लैनेट समिट के बारे में बात की जा रही है जिसमें क्लाइमेट चेंज के बारे में बातचीत की जा रही थी और यूनाइटेड नेशंस और वर्ल्ड बैंक के साथ मिलकर चौथा वन प्लैनेट सम्मेलन जो है किस कंट्री ने ऑर्गेनाइज किया? तो वो कौन सी कंट्री थी? फ्रांस थी। वो कौन सी कंट्री थी? फ्रांस थी। नेक्स्ट आ रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। शिवम, ओके, आप भी गुड मॉर्निंग बोल रहे हो, आपस में गुड मॉर्निंग करते रहते हो। चलो नेक्स्ट बात कर रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ और अगला क्वेश्चन आ रहा है स्क्रीन पर। बहुत बढ़िया, Rani ma'am, Pappu sir, Gurdeep, Bittu sir, बहुत बढ़िया, very good. Yes yes, president जो है भारत बायोटेक के बिल्कुल कौन है? टीएम कृष्णा एल्ला है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं और अगला क्वेश्चन आ रहा है आस्था द राइडर, और नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर, वो ये है, which country's prime minister Juri Ratas has resigned over a corruption scandal? भ्रष्टाचार घोटाले में किस देश के पीएम जूरी रातास ने इस्तीफा दे दिया है? तो आपको बताना है जूरी राटास जो है वो किस कंट्री के प्राइम मिनिस्टर थे जिन्होंने करप्शन स्कैंडल पर रिजाइन कर दिया है, और ये कौन सी कंट्री के थे? एस्टोनिया के थे। कौन सी कंट्री के थे? एस्टोनिया के थे। अगर मैं बात करूं किसके बारे में, एस्टोनिया के बारे में, अगर हम बात करें एस्टोनिया के बारे में तो ये एक यूरोपियन कंट्री है, ठीक है ना। एस्टोनिया जो है एक यूरोपियन कंट्री है और एस्टोनिया की जो कैपिटल है, एस्टोनिया की कैपिटल क्या है? वो है तालिन। एस्टोनिया की कैपिटल क्या है? तालिन है। ऑफिशियल लैंग्वेज जो है एस्टोनियन ही बोली जाती है। और अगर हम बात करें करेंसी की तो यूरोप की कंट्री है तो करेंसी क्या होगी भाई? यूरो ही होगी। करेंसी क्या होगी? यूरो ही होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं।
Sadyr Japarov has been appointed as the president of which country? अभी किया था। सदर जपराव को किस देश के राष्ट्रपति के रूप में नियुक्त किया गया है? तो भाई सादर जपराव जो थे किस कंट्री के बने थे? किर्गिस्तान के। किस कंट्री के बने थे? किर्गिस्तान के। किर्गिस्तान की कैपिटल बिश्केक और करेंसी क्या है? सोम है। बाकी ये दोनों की जो है कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओगे अजरबैजान की कैपिटल और उज्बेकिस्तान की कैपिटल। अजरबैजान की मैं बता देती हूँ, चलो अजरबैजान की है बाकू। अब बताओगे कमेंट बॉक्स में लिखकर उज्बेकिस्तान की कैपिटल के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना successfully completed how many years of operation on 13 January? 13 जनवरी 2021 को प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना ने सफलतापूर्वक कितने वर्ष पूरे किए हैं? तो प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना की शुरुआत हुई थी कब? 13 जनवरी 2016 में, और इसने कितने साल पूरे कर लिए हैं? 5 साल पूरे कर लिए हैं, ध्यान रखना। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना की शुरुआत 2016 में हुई थी, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं। First ever ice climbing festival celebrated in Nubra valley. Nubra valley कहां पर स्थित है? तो आप देख पा रहे हो आइस क्लाइंबिंग फेस्टिवल सेलिब्रेट किया गया नुब्रा वैली में, और ये नुब्रा वैली कहां पर लोकेटेड है? लद्दाख में लोकेटेड है। बहुत बढ़िया, कहां पर लोकेटेड है? लद्दाख में लोकेटेड है। कोई बात नहीं अमन सर, ठीक है, थोड़ा सा बस हमें हिंट मिल जाएगा तो हम क्या कर लेंगे, आंसर को मार्क कर देंगे। चलो नेक्स्ट बात कर रहे हैं, ओके उज्बेकिस्तान की कैपिटल आ गई है भाई, कौन सी थी? ताशकंद थी। उज्बेकिस्तान की कैपिटल क्या थी? ताशकंद थी। ताशकंद फाइल्स मूवी देखी होगी, किस पर बेस्ड थी? ताशकंद फाइल्स मूवी। और अगर नहीं देखी है तो देखना है ताशकंद फाइल्स के बारे में क्या करना, पढ़ना थोड़ा बहुत। किसके जो है आ, किसकी जो है मृत्यु पर बनी थी ताशकंद फाइल्स मूवी? उज्बेकिस्तान में ताशकंद में ऐसा कौन सा अग्रीमेंट साइन हुआ था, किसकी मृत्यु पर थी? तो बिल्कुल कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना। नेक्स्ट क्वेश्चन, एनआईसी और किसने लॉन्च किया है कोलैब कैड सॉफ्टवेयर? आज जो है लॉन्चिंग की जाएगी, जिसमें इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स को और जो फैकल्टी ऑफ इंजीनियरिंग ग्राफिक्स से रिलेटेड है उनके करिकुलम में ये सॉफ्टवेयर ऐड होगा। तो कैड क्या होता है, बहुत लोगों ने कैड का इस्तेमाल किया होगा भाई, कंप्यूटर एडेड डिजाइन होता है, तो बिल्कुल प्रिसाइज तरीके से डिजाइनिंग की जाती है। तो नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर एनआईसी ने किसके साथ कोलैबोरेशन किया है? दोनों मिलकर कोलैब कैड सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करेंगे इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स के लिए और जो फैकल्टी ग्राफिक्स करिकुलम में इन्वॉल्व है उनके लिए। तो किसने किया है? एनआईसी ने सीबीएसई के साथ, central board of secondary education के साथ इस अग्रीमेंट पर क्या किया है, साइन किया है कोलैब कैड सॉफ्टवेयर के लिए। नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। When Indian armed forces to celebrate veterans day. Veterans day जो है कब मनाया जाएगा? तो बिल्कुल के एम करियप्पा जी के उपलक्ष्य में हमने बात की थी, वेटरन्स डे अनुभवी दिवस इंडियन आर्म्ड फोर्सेस सेलिब्रेट करेगा कब? आज 14 जनवरी को Indian armed forces veteran day celebrate करेगा। First commander in chief K M Cariappa के उपलक्ष्य में जो है इस डे को सेलिब्रेट किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, शिरोमणि हिल्स जो है इसे आइडेंटिफाई किया गया है as one of the butterfly super hotspot. Shiromani hills जो है कहां पर लोकेटेड है? तो बटरफ्लाई या फिर तितली हॉटस्पॉट जो है वहां पर बहुत सारी तितलियां पाई जा रही हैं। आपको बताना है शिरोमणि हिल्स जिसे आइडेंटिफाई किया गया है बटरफ्लाई सुपर हॉटस्पॉट के तौर पर, ये कहां पर लोकेटेड है? तो बिल्कुल ये कहां पर लोकेटेड है, ध्यान रखना तमिलनाडु में लोकेटेड है। कहां पर लोकेटेड है? तमिलनाडु में लोकेटेड है।
लद्दाख में तो सही में किरण मैम बहुत ठंड है। खैर जो ठंड यहाँ पे भी, जो बाकी जगहों में भी दो तीन दिन से बहुत ज्यादा है और वहां पे तो बहुत ही ज्यादा नेगेटिव में टेम्परेचर चल रहा है। उसके बाद भी इतने सारे स्पोर्ट्स इवेंट्स हो रहे हैं, ज़ंस्कार वैली हमने देखी, ठीक है ना, इसके अलावा आइस हॉकिंग टूर्नामेंट जो है हो रहे हैं। तो बिल्कुल जो है एंटरटेनिंग करते हैं लोग अपनी लाइफ को, एंटरटेन भी करना क्या होता है, जरूरी होता है। Next question, foreign asset investigation unit have been recently created by which of the following organisation या एजेंसी? विदेशी संपत्ति जांच इकाइयां हाल ही में निम्नलिखित में से किस संगठन एजेंसी द्वारा बनाई गई हैं? आपको बताना है कि जो फॉरेन एसेट इन्वेस्टिगेशन यूनिट है, फॉरेन एसेट इन्वेस्टिगेशन यूनिट है, ठीक है, इसे जो है बनाया गया है किसके अंडर, जिसमें जो है हमारे देश के नागरिक जो बाहर रह रहे हैं, अब्रॉड रह रहे हैं, इसके अलावा जो बेनामी संपत्ति है उसको देखने के लिए बनाया गया है। तो बिल्कुल जो है उसे देखने के लिए बनाया गया है किसके अंदर इसे, तो बनाया गया है किसके अंदर, आयकर विभाग के अंदर। किसके अंदर बनाया गया है, आयकर विभाग के अंदर, मतलब इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के अंडर। अब मुझे एक बात बताओगे, central board of direct taxes, ठीक है, central board of direct taxes के चेयरमैन कौन है? Central board of direct taxes के चेयरमैन कौन है? कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओगे। Central board of direct taxes प्रत्यक्ष कर, central board of direct taxes के चेयरमैन कौन है, लिखकर बताओगे क्या मुझे कमेंट बॉक्स में। सीबीडीटी के चेयरमैन कौन है, जल्दी से लिखकर बता दो। Central board of direct taxes के चेयरमैन का नाम क्या है, अध्यक्ष का नाम क्या है? Central board of direct taxes के चेयरमैन का नाम बताओगे भाई। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट, ठीक है, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट जिसे IT department भी कहा जाता है, जिसे IT department भी कहा जाता है, <clears throat> बेनामी ट्रांजैक्शंस को देखता है। IT department जो है हमारे देश में कब बना था, 1860 में, ठीक है। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट जो बना था वो बना था 1860 में। हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में ही है। फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमण जी जो है वो मिनिस्टर रिस्पॉन्सिबल रहेंगी। जल्दी से बता दो आईटीबीपी सीबीडीटी के, sorry, central board of direct taxes के, बहुत बढ़िया, ठीक है ना। Central board of direct taxes के सोना मैम का आंसर आ गया है। कौन है? पीसी मोदी जी हैं। कौन है? पीसी मोदी जी हैं। प्रमोद चंद्र मोदी जी हैं। कौन है? पीसी मोदी जी हैं, आईआरएस ऑफिसर प्रमोद चंद्र मोदी जी हैं। बहुत बढ़िया। नेक्स्ट आ रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। इनकम टैक्स एक्ट कौन से का है, कौन से वर्ष का है? 1961 का है। इनकम टैक्स एक्ट कौन से वर्ष का है भाई? 1961 का है। तो प्रमोद चंद्र मोदी जी जो है, प्रमोद चंद्र मोदी जी जो है वो बिल्कुल चेयरमैन है किसके? Central board of direct taxes के। नेक्स्ट बात करें अगले क्वेश्चन की। Recently which state government launched state wide Karuna Abhiyan 2021? हाल ही में किस राज्य की सरकार ने राज्यव्यापी करुणा अभियान जो है वो लॉन्च किया है? तो बिल्कुल अगर मैं बात करूं तो उत्तरायण या फिर अगर बात करें काइट फेस्टिवल, ठीक है, उसके लिए करुणा अभियान की शुरुआत की गई। मर्सी अभियान जो है वो चालू किया गया है। बहुत सारी बर्ड जो है वो थ्रेड से कटकर क्या हो जाती है, उनकी मौत हो जाती है, वो मर जाती है। जो उत्तरायण या काइट फेस्टिवल होता है उसके लिए करुणा अभियान की शुरुआत की गई है, जिसमें एसओपी सिस्टमैटिक ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स बना दिए जाएंगे कि कहां कहां पर काइट फेस्टिवल को सेलिब्रेट किया जाएगा, क्योंकि बहुत सारे बर्ड्स जो उनकी जान चली जाती है जो चाइनीज थ्रेड्स का इस्तेमाल किया जाता है। तो कहां पर होगा? गुजरात में, ठीक है, कहां पर होगा? गुजरात का है ये फेस्टिवल करुणा अभियान। Next question, who among the following is the president of the European Central Bank headquartered in Frankfurt, Germany? EU European Union का एक ईसीबी बना हुआ है, मतलब यूरोपियन सेंट्रल बैंक बना हुआ है, जिसका हेडक्वार्टर फ्रैंकफर्ट जर्मनी में है। ये जो यूरोपियन सेंट्रल बैंक है इसकी प्रेसिडेंट कौन है? आईएमएफ की जो पुरानी अध्यक्ष थी क्रिस्टीन लगार्डे, वो इसकी क्या है? प्रेसिडेंट है। ऑड्रे अज्यूले यूनेस्को की है, एनरिटा फॉर यूनिसेफ की है, और पुल्जम मलाम्बो जो है यूएन वुमेन नाम की जो संस्था है उसकी अध्यक्ष है। तो यूरोपियन सेंट्रल बैंक के प्रेसिडेंट कौन है? क्रिस्टीन लगार्डे हैं, जिन्होंने बिटकॉइंस क्रिप्टो करेंसी पर कल बहुत ज्यादा जो है क्या दिए हैं, स्टेटमेंट्स दिए हैं। और यूरोपियन सेंट्रल बैंक का हेडक्वार्टर ध्यान रखना कहां पर है? फ्रैंकफर्ट जर्मनी में है। कहां पर है? फ्रैंकफर्ट जर्मनी में। Next question, which of the following banks licence have been recently cancelled by RBI? निम्नलिखित में से कौन से बैंक का लाइसेंस हाल ही में आरबीआई ने रद्द कर दिया है? तो इनमें से ऐसा कौन सा बैंक है जिसके लाइसेंस को आरबीआई ने हाल ही में रद्द किया है? तो वो कौन सा है? महाराष्ट्र का वसंत दादा नगरी सहकारी बैंक। महाराष्ट्र का वसंत दादा नगरी सहकारी बैंक। अब मुझे एक बात बताओ, ये शिवालिक कोऑपरेटिव बैंक जो है ये कहां पर सुना था न्यूज में? कहीं तो सुना होगा। शिवालिक कोऑपरेटिव बैंक जो है, सहकारी बैंक जो है, ये न्यूज में सुना था हमने हाल ही में, इसमें क्या इंपॉर्टेंट है? ठीक है, तो आरबीआई ने लाइसेंस जिसका कैंसिल किया हाल ही में वो कौन सा है? वसंत दादा नगरी सहकारी बैंक। अगला question, what was the theme of fourth one planet summit? जो चौथा वन प्लैनेट सम्मेलन हुआ जिसको अध्यक्षता किसने की थी? फ्रांस ने की थी। अब आपको बताना है कि फोर्थ वन प्लैनेट जो समिट हुआ है इसकी थीम क्या थी? तो इसकी थीम क्या थी? बिल्कुल let's act together for nature. Theme क्या थी? Let's act together for nature, let's act together for nature. Shivalik के बारे में बताओगे भाई? ठीक है, शिवालिक के बारे में बताओगे। Let's act together for nature, ये इसकी क्या दी गई है? थीम दी गई है। आपको बताना है ड्यूश बैंक का हेडक्वार्टर। ड्यूश बैंक पर जो है आरबीआई ने दो करोड़ का इंटरेस्ट रेट के चार्जेस लगाए हैं, ठीक है, दो करोड़ का जो फाइन लगाया है ड्यूश बैंक पर आरबीआई ने। आपको बताना है ड्यूश बैंक का मुख्यालय कहां पर लोकेटेड है। तो ड्यूश बैंक एक फॉरेन बैंक है जिसका ब्रांच जो है हमारी कंट्री में भी लोकेटेड है, और बिल्कुल ड्यूश बैंक का हेडक्वार्टर भी कहां पर है? फ्रैंकफर्ट जर्मनी में। अभी कौन सा देखा था? यूरोपियन सेंट्रल बैंक देखा था। अभी कौन सा देखा था? यूरोपियन सेंट्रल बैंक जिसका हेडक्वार्टर फ्रैंकफर्ट जर्मनी में था। ड्यूश बैंक का मुख्यालय भी कहां पर है? फ्रैंकफर्ट जर्मनी में है। इसके अलावा अगर बात करें HSBC, Hong Kong and Shanghai banking corporation की, जो एक इंपॉर्टेंट फॉरेन बैंक है जो हमारे देश में काम करता है, इसका हेडक्वार्टर ना ही हांगकांग में है ना ही शंघाई में है। कहां पर है मुख्यालय? लंदन में है। कहां पर है मुख्यालय? लंदन में है। बिल्कुल सही, हनुमान सर ने आंसर बता दिया है कि स्मॉल फाइनेंस बैंक में इसे क्या किया गया था? कन्वर्ट किया गया था। बहुत बढ़िया, ठीक है, सहारनपुर यूपी का था जिसे क्या किया गया था? स्मॉल फाइनेंस बैंक में कन्वर्ट किया गया था। बहुत बढ़िया, मतलब पीछे की चीजें सपाट नहीं हुई है, ऐसा नहीं होना चाहिए कि आगे पार्ट होता जाए और पीछे सपाट होता जाए। Next question, Tirthan wildlife sanctuary is based in the state of, अभी हमने किया था जब मैंने लिस्ट बताई थी, तीर्थन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी तीर्थन वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो अभी जब हमने लिस्ट की थी, वो लिस्ट की थी फॉरेस्ट वाली, जिसमें बेस्ट मैनेजमेंट फॉरेस्ट थे, उसमें तीर्थन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी थी, इसलिए मैंने कहा कि वो चीजें इंपॉर्टेंट रहेंगी। तीर्थन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पर स्थित है, ये वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ का था? हिमाचल प्रदेश का था। कहाँ का था? हिमाचल प्रदेश का था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं और आज के क्वेश्चन जो हैं यहीं पे एंड होते हैं। ये टेलीग्राम चैनल है सिलेक्शन विद चांदनी के नाम से, आप लोग अगर नहीं जुड़े हो तो बिल्कुल इस टेलीग्राम चैनल से जुड़कर कोई भी दुख दर्द परेशानी हो, डाउट हो तो वो यहाँ पे शेयर कर सकते हो। इसके अलावा PDF, important notes, the Hindu newspaper, ये सब आपको यहाँ पर मिल जाएगा। तो जितने भी लोग कनेक्टेड नहीं हो बिल्कुल आप कनेक्ट हो सकते हो। और अगर मैं बात करूं तो आरआरबी पीओ मेंस का रफ्तार बैच जो है उसकी शुरुआत की जा रही है बारह बजे से, दोपहर में बारह बजे से इसकी शुरुआत की जा रही है। तो आपको सारे सब्जेक्ट मिलेंगे, चाहे हो गया आपका हिंदी का सब्जेक्ट, चाहे हो गया आपका कंप्यूटर का सब्जेक्ट। तो जिन्होंने भी आरबीआई प्री क्वालिफाई किया है, मतलब आरआरबी प्री क्वालिफाई किया है पीओ, तो बिल्कुल रफ्तार बैच से जुड़ना ना भूलें। Mahendras के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर दोपहर में बारह बजे से जो है इस बैच की शुरुआत हो रही है। अपनी तैयारी को बेहतरीन बनाना और इस बार मेंस को पार लगाना ही है कैसे भी करके, ठीक है ना। तो आपके छह के छह सब्जेक्ट जो है रन होंगे। बारह बजे इंग्लिश, साढ़े बारह हिंदी, एक बजे जीए, डेढ़ बजे कंप्यूटर का सेशन, दो बजे रीजनिंग और ढाई बजे आपके मैथ्स का सेशन रहेगा। तो आधे आधे घंटे में जो है सारे के सारे एग्जामिनेशन पैटर्न पर, प्रीवियस ईयर्स पेपर्स पर और जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पर क्या की जाएगी, बातचीत की जाएगी। और इसके अलावा जो है बहुत सारे ढेर सारे क्वेश्चंस जो है आपको क्या करवाए जाएंगे, सॉल्व कराए जाएंगे। और साढ़े सात से एडिटोरियल सेशन भाई लगा हुआ होगा अभी बिल्कुल जो है, इसके बाद एडिटोरियल सेशन से जुड़ जाना है। तब तक मैं द हिंदू न्यूज़पेपर भी शेयर कर दूंगी, तो एक बार उसको रीड करते हुए एनालाइज भी कर लेना है कि आपको कितना समझ में आ रहा है। आज के सेशन को यहीं पे एंड करेंगे। जितने भी कैंडिडेट्स मेरे प्यारे साथी जुड़े हुए थे, जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बिल्कुल चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिस ना हो पाए। जाते जाते सेशन को लाइक करते जाइएगा और अब मिलेंगे रात में बारह बजे अपने दस इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए अपने और अपने परिवार का बढ़िया से ध्यान रखिएगा, बढ़िया से इस फेस्टिव सीजन को एंजॉय करिएगा, खूब सारे जो है लड्डू खाइएगा तिल के, ठीक है ना, और गुड़ के। अगर मैं बात करूं तो आज जो है आप सबका दिन शुभ हो। A very nice day to all of you. Bye bye guys, take care, जय हिंद।